हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शिवा जैक और आप देख रहें कस्टम एक दोस्तो अगर आपको भी एक बजट फोन की तलाश होगी तो आज मैं वो बजट फोन लेका आया हूँ जो कि नोकिया का तो दोस्तो नोकिया का यह जो फोन है यह 7000 के अंदर आपके बजट में आ सबसे बहतरीन फोन है यह आप मोबाइल 91 के इसका रिव्यू देख लेंगे तो अबव 70 प्लस ही इसका रिव्यू है जो की 75 परसेंट बता रहा है किलाल के कंडिशन में आपको स्क्रीन के उपर दिखा दूंगा मैं ठीक है तो दोस्तो नोकिया का सिर्फ नाम ही काफी है तो कि मैं अब यह बताऊंगा आपको चले देखते हैं उसके बारे में तो यह आ चुका है दोस्तों फोन एमेजन से यह देखिए आपको दिखा देता हुए आपके नूक्या 3.1 प्लस बाल्टिक कलर है और यह 6980 रुपए का तो इसको अब हम ओपन कर लेंगे पैकिंग बहुत बैतरिन दिया है दोस्तों इसकी तो इसका कॉन्फरिकेशन देखिए में बताता हूँ चेंज का डिस्प्ले दोस्तों इसका IPS HD डिस्प्ले पुरा 13 प्लस 5 मेगापिक्सल कैमेरा है बैक साइड का डिएल कैमेरा है और फ्रंट जो है 8 मेगापिक्सल है साड़े दिन हजार एमेच की बैटरी है फिंगर प्रिंट सेंसर है अक्टा कोर प्रोसेसर के साथ में ठीक है और हैंड से लाजवाब है दोस्ते हैं बॉक्स ओपन करने के बाद में हमको मिल जाता है यापे देखें यूजर मैन्यूल भी है और यहापे चार्जर है इसके साथ में हमको यूएजबी केबल मिल जाता है और हेड़फोन मिल जाते हैं जो कि सिंपल हेड़फोन है फिलाल के कंडिशन में तो यह हेड़फोन आ गया है यह बहुत बड़ी बात है हमारे को और यह हमारा डिवाइस लुक बहुत बहतर है दोस्तों इसका देखें यह है बाल्टिक कलर इसको चालो कर लिया हमने अभी और इसका जो पूरा कॉन्फरिगेशन मैंने बता दिया आपको तो पूरी सेटिंग करने के बाद में देखें अब मैं बताता हूँ आपको इसके अंदर क्या क्या मिलेंगा आपको यह डिवाइस नेम वागे रहा सब एंडुड वरिजन मिलेंगा इसके अंदर अपडेट आपको नोगट का कि यह स्टोरेज 32GB का और बैटरीय साड़ेती नजार इमेज की और यह दिखें कैमेरा दोस्तों इतना लाजवाब है इसका 13 प्लस 5 मेगा पिक्सल डुएल है क्लियर व्यू इमेज एकदम कोई पिक्सल का कमतरता नहीं इसके अंदर कोई फटेंगा नहीं पिक्सल इसके अंदर और कुछ दोस्तों इसके अंदर मैंने नाइट मोड भी लिये है तो नाइट मोड का मैं आपको रात के अंदर एक इसके फोटो निकाल के आपको बताऊंगा इसके उपर अभी तो यह नाइट मोड के फोटो है दोस्तों नाइट मोड भी इसका बहुत क्लियर है दोस्तों वीडियो पसंद आयोगा तो प्लीज लाइक कर दीजे सब्स्राइब करें चानल को और बेल आइकन को दबा दीजे ताकि मेरे जो भी वीडियो की नोटिविकेशन आप तक पोस्ट सके